अक्षे कुमार की ओमेगॉड आठ सालों पहले रिलीज हुई थी और रिलीज के 5-6 सालों बाद फिल्म के सीक्वल पर काम शुरू हुआ लेकिन फिर आई आमिर खान की पीके जिसकी स्क्रिट ओमेगॉड पार्ट 2 से बहुत मिलती थी और भारी मन से ही सही लेकिन ओमजी 2 को डिब्भा बंद कर दिया गया क्योंकि अगर ये फिल्म बनती तो पीके का रिमेक हो जाती अब वापस ओमजी 2 बनना शुरू हो गई है और अक्षे कुमार पीके का ही रिमेक करेंगे गवर तलब है कि ओमजी 2 की स्क्रिट का केंद्र होगा बाबा राम रहीम सिंग याने की मेसेजर ओफ गोड अब जरा याद करिये तो पीके पहले ही बाबाओं पर ही केंद्रित थी ऐसे में अक्षे पीके ही बनाएंगे लेकिन और धंग से बनाएंगे ठीक वैसे ही जैसे आमिर खान और धंग से रूसमत बनाने वाले हैं जी हाँ अगर आपको नहीं पता तो आम पर एक कहांी बना रहे थे आमिर खान इस फिल्म को लेकर इतना उटसा है थे कि अपनी रिसरच पूरी करवा चुके थे फिल्म को डाएरेक कर रहे थे राममादवानी इतना ही नहीं फिल्म की टीम लंदन जाकर सिल्विया यानि की मेसेज नानावटी से मिल भी चुकी थी रूस्तम देखने के बाद आमिर निराश हो गए, क्यूंकि फिल्म नाना वटी केस से काफी या फेरियूं का है कोसों दूर थी, उनकी स्कृत निश्चत रूप से बेहतर थी, बहरहाल पीके और ओम जी में भी तगड़ा कनेक्शन था, देखिए यहां, हलकी फुलकी कॉपी जिसने भी पीके देखी है और वो अच्छी फिल्मों का शौकीन है, उसे पता है कि ये फिल्म अक्षय कुमार और प्रेश्रावल की बेहतरीन फिल्मों हमे गौड की हलकी फुलकी कॉपी थी, अब हमे गौड उतनी नहीं चली और इसका फायदा राजकुमार हिरानी ने पी कर आएंगे लेकिन पीके के बाद हर चीज उन्हें वही पुराना प्लोट लगी, पहले भी कॉपी वैसे जिन्हें नहीं पता हो उन्हें बता देते हैं कि आमिर ने अक्षय की फिल्म से क्या-क्या कॉपी किया, ये दुनिया वीज वो दुनिया दोनों में ही दूसरी दुन है या नहीं, ओह में गौड थी लाख गुना बेहतर किसी से भी पूछएगा आपको जवाब मिल जाएगा कि कौन सी फिल्म बेहतर थी